जय हिंद, जय भारत। डियर स्टूडेंट, पहले भाग में आपने पुष्प आवृतबीजियों का एक आकर्षक अंग है, इसके बारे में सीखा। आज हम लोग पुंकेसर के बारे में पढ़ेंगे, नर जनन भाग के बारे में पढ़ेंगे। पुंकेसर, जिसे अंग्रेजी में Stamen कहते हैं, पुंकेसर को पुष्प का नर जनन भाग कहा जाता है। पुंकेसर दो भागों से मिलकर बना होता है। एक भाग का नाम होता है परागकोश, जिसे एंथर कहा जाता है। एक भाग का नाम होता है तंतु, जिसे फिलामेंट कहा जाता है। इस प्रकार से यह आपका एंथर है जो बाइलोब्ड होता है, जिसमें दो पाली पाए जाते हैं। यह आपका फिलामेंट है, तंतु है, जो पुष्पासन से या पुष्प दल से जुड़ा होता है। परागकोश द्विपालिक बाइलोब्ड होते हैं। अंतिम सिरा टर्मिनल पार्ट होता है। तंतु लंबा और पतला होता है। तंतु का जो पास वाला समीप वाला छोर होता है वह पुष्प के पुष्पासन या पुष्प दल से जुड़ा होता है। पुंकेसरों की संख्या एवं लंबाई विभिन्न प्रजाति के पुष्पों में भिन्न होती है। परागकोश द्विपालित बाइलोब्ड होते हैं तथा प्रत्येक पाली में दो कोष्ठ होते हैं, अर्थात ये द्विकोष्ठी होते हैं, डायथिकस होते हैं। परागकोश में प्रायः दो पालियाँ होती हैं जो एक महीन संयोजी कनेक्टिव टिश्यू द्वारा जुड़ा होता है। संयोजी में संवहन बंडल होता है। परागकोश एक चार दिशी चतुष्कोणीय टेट्रागोनल संरचना होती है, जिसमें चारों कोनों पर लघु बीजाणुधानी माइक्रोस्पोरेंजिया स्थित होती है, जो प्रत्येक पाली में दो होती है। यह लघु बीजाणुधानी आगे विकसित होकर परागपुटी पॉलन सेक बन जाती है, जिसमें परागकण जो है ठसाठस भरे होते हैं।
यह Stamen का स्ट्रक्चर है। यह Stamen का फिलामेंट भाग है। यह एंथर वाला भाग है जो बाइलोब्ड होता है। यह इस प्रकार से होते हैं। यहाँ पे कनेक्टिव टिश्यू पाए जाते हैं, वेस्कुलर बंडल पाए जाते हैं। यह आपका एक लोब होता है और यह आपका एक लोब होता है। इस प्रकार एंथर बाइलोब्ड होता है। एक लोब में दो कोष्ठ पाए जाते हैं। इस प्रकार दो लोब में चार कोष्ठ पाए जाते हैं, जिसकी वजह से एंथर को कहा जाता है कि डायथीकस होता है, द्विकोष्ठी होता है। लघु बीजाणुधानी के अंदर पॉलन ग्रेन बनते हैं। लघु बीजाणुधानी आगे चलकर परागपुटी कहलाता है, पॉलन सेक कहलाता है। इस लाइन को कहा जाता है लाइन ऑफ डेहिसेंस, जहाँ से एंथर की वाल जो है रप्चर होती है, फटती है और पॉलन ग्रेन जो है बाहर निकलते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ एंथर, Stamen ये फिलामेंट वाला पोर्शन है। यहाँ पे कनेक्टिव को दिखाया गया है। कनेक्टिव टिश्यू की वजह से ये दोनों हिस्से आपस में अटैच होते हैं, जुड़े होते हैं। फिलामेंट पॉलन से पॉलन ग्रेन। ये एंथर का ट्रांसवर्स सेक्शन करके देखा गया है, सेक्शन ऑफ एंथर। इस प्रकार से पुंकेसर के बारे में समाप्त होता है। अगले भाग में हम लोग लघु बीजाणुधानी की संरचना के बारे में सीखेंगे।